हेलो दोस्तों, s.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे। दोस्तों ये आई बैल का मेरे पास होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए। ये 5.1 है, इसमें देखिए 2.1 भी है, 5.1 भी है। देखिए इसमें जो समस्या है एस एल सेंटर लेफ्ट वाले स्पीकर में साउंड नहीं है, जबकि कोई डीसी वगैरह भी आउटपुट में, जैसे आईसी शॉर्ट हो जाती है, डीसी भी आउटपुट में नहीं आ रही है। ये देख लीजिए, कंपनी का होम थिएटर है, काफ़ी अच्छी खासी कंपनी है, बढ़िया होम थिएटर बनाती है, काफ़ी बेहतरीन तरीके से क्वालिटी देती है अपने होम थिएटर के अंदर। तो हीट सिंक वगैरह काफ़ी अच्छी लगा रखी है। तो दोस्तों इसमें आउटपुट में इसकी सेंटर लेफ्ट वाला स्पीकर नहीं बजा। देखिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए नॉर्मल तो कोई भी चेंज कर देता है कि भाई सीधी आईसी चेंज कर दो। अब भाई इसमें कंपनी के जो सिस्टम होते हैं उसमें काफ़ी सारी आईसी लगी होती हैं, सही तरीके से कौन सी पहचाने कि इसकी ये आईसी है कैसी है। देखिए सारा वर्किंग में है, वॉल्यूम वगैरह मैं इसकी फुल कर देता हूँ। देखिए बिल्कुल वर्किंग में है। अब यहाँ पे फाइव पॉइंट स्टीरियो पे लगा है ये, ये मैंने स्टीरियो पे लगा दिया दोस्तों। 5.1 को छटा के स्टीरियो, यानी कि दो ही लीड लगा के सारियों में आवाज़ आ जाए। फाइव पॉइंट का मतलब, 5.1 का मतलब है पाँच के पाँच स्पीकरों के लिए पाँच ही ऑडियो जाएंगे, पाँच ही आउटपुट जाएंगी। अगर स्टीरियो पर करके तो फिर हम पाँचों के पाँचों की सुन सकते हैं। तो हमने इसमें सॉन्ग प्ले कर दिया है, ठीक है। हमने स्टीरियो मोड पे लगा रखा है। स्टीरियो मोड पे मैं अभी आपको टेस्ट करा के दिखाता हूँ। देखिए ये देखिए इसमें भी आ रही है, ठीक है, दो में आ रही है, तीसरी में देख लीजिए सेंटर लेफ्ट या राइट जो है, ठीक है। और सेंटर लेफ्ट में दिखाता हूँ, ये देखिए सेंटर लेफ्ट जो स्पीकर है इसमें नहीं आ रही है बिल्कुल भी। तो सेंटर लेफ्ट वाला जो है उसमें नहीं आ रही है और सेंटर का जो स्पीकर है उसमें आ रही है। तो यहाँ पे जो ये सेंटर लेफ्ट वाला स्पीकर है इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं है। और बाकी में देखिए, ये देखिए प्रॉपर साउंड है, बस सेंटर लेफ्ट वाले में कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों इसका रीज़न क्या हो सकता है, कैसे पहचानें कौन सी आईसी ख़राब है, कैसे चेक करेंगे, पूरा मेथड आपको बताऊंगा। मीटर से कैसे चेक करना है, मीटर ना हो तब कैसे चेक करेंगे, खाली स्पीकर हो तब कैसे चेक करेंगे, और कितनी वोल्टेज कहाँ पे आनी चाहिए, पूरे प्रॉपर डिटेल बताएंगे। तो वीडियो को बने रहें लास्ट तक, आपको काफ़ी अच्छे समझ में आना है। मैं जल्दी से इसके सभी पेज खोल लेता हूँ, काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। आप पूरी वीडियो देखिए, कंप्लीट देख लीजिए, आपके समझ में काफ़ी अच्छे से आ जाएगा। तो इसके यहाँ पे मैंने सभी पेज खोल लिए हैं, लास्ट पेज है इसको भी खोल लेता हूँ। देखिए दोस्तों मेन चीज़ होती है हमें पॉइंट्स को पकड़ने की कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, कैसे है, इधर उधर छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ है, एंडिंग कहाँ है, क्या सिस्टम लगा है, ये समझना है हमें। देखिए पहले मैं जो बोर्ड में से जो जी कटा लेता हूँ, जो बोर्ड में दिक्कत कर रही है खोलने में। ये देखिए सबसे पहले मैं आपको आईसी दिखा देता हूँ, इसके अंदर जो आईसी लगी है। ये तो दोस्तों ऊपर का ऑडियो सेक्शन हो गया, और नीचे की तरफ जो है दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर सेक्शन और सप्लाई सेक्शन है। देखिए इसमें टोटली छः आईसी लगी हुई है, पाँच आईसी आउटपुट के लिए, एक आईसी सबवूफर के लिए। ठीक है जी, तो यहाँ पे देख सकते हो प्रॉपर तरीके से आप देख लीजिए अच्छे से। तो ये जो स्पीकर के यानी कि बेस जो है इसके अंदर, ये देखिए इसकी आईसी यहाँ पे लग के यहाँ से पिन देख लीजिए अच्छे से, ये पिनें बिल्कुल अलग जा रही है। मतलब ये देखिए यहाँ पे पिन लगी है, इसके अंदर ही अंदर घूम के यहाँ पे ट्रैक आ गई पहली आईसी। तो पहली आईसी बेस की होगी, बाकी पाँच आईसी आगे की ये वाली आईसी, ये और ये और ये और ये, ये सभी आईसी आगे की स्पीकरों की, यानी कि सैटेलाइट स्पीकर जो होते हैं, जो साइड में स्पीकर लगते हैं। तो यहाँ से जो स्पीकर होगी सभी आउटपुट जा रही है इन वाले ब्लैक वाले वायर से जा रही है। ब्लैक वाले वायर से होते हुए एक पिन लग रही है, पिन के बाद सीधा आउटपुट कनेक्टर पे, यानी कि डायरेक्ट यहाँ से गई हुई है। ये जो स्पीकर देख रहे हो यहाँ पे आउटपुट। क्योंकि दोस्तों सबसे पहले हमें ये समझना होता है कि फॉल्ट है कहाँ पे। इधर उधर बेवजह की टेस्टिंग करोगे, बेवजह कंपोनेंट निकालोगे, नुकसान करोगे, समय बर्बाद करोगे, उसमें अच्छा नहीं होता। सीधा ये देखो प्रॉब्लम है कहाँ पे, तो समझने की वो कोशिश करो फॉल्ट किस जगह पे, कैसे ट्रैक करना है। तो हमने ट्रैक किया पहले आईसी कौन कौन सी किस चीज़ के लिए है। तो सबसे पहले हमें इसके सप्लाई के कनेक्शन दोबारा लगा देने होंगे, ये जो भी हमने आपके सामने हटाए हैं। मैं कैमरे को एक तरफ करता हूँ, अब मैं आपको दिखाता हूँ। पहले हम सप्लाई के कनेक्शन दोबारा लगा देते हैं ये, क्योंकि ये खींच रहे थे तार, मैंने इसलिए हटा दिया था। सप्लाई का कनेक्शन मैंने लगा दिया यहाँ पे, और कार्ड का भी लगा लेते हैं। सेट को करते हैं ऑन। तो सबसे पहले हमें सारी आईसीओ को टेस्ट करना है। जिस आईसी के अंदर प्रॉब्लम है उस आईसी को कंफर्म कैसे करें कि यही आईसी है। तो उसके लिए हमें एक एक्सटर्नल स्पीकर की ज़रूरत पड़ेगी जो हमने यहाँ पे लिया। ये पहले यहाँ पे मैं इनपुट ऑडियो दे देता हूँ इसमें। देखिए पहले मैंने इनपुट ऑडियो दी दोनों लेफ्ट राइट चैनल पे, ठीक है, स्टूडियो पे। अब यहाँ पे आउटपुट आएगी। तो आउटपुट के लिए जो आउटपुट में स्पीकर में आवाज़ नहीं आई, पहले तो उस पर स्पीकर लगा कर रखेंगे, रख दिया, ठीक है। अब हमें करना क्या है, हमें चेक करना है कि पिन वन नंबर वन पे ऑडियो आ रही है नहीं। पहले मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए सेट ओके हमारा ऑन हो रहा है। अब हमने ऑन कर रखा है, मैं आपको आवाज़ फुल करके दिखाता हूँ अभी। ये देखिए आवाज़ मैं यहाँ पे इसकी फुल कर देता हूँ। देखिए पचास हो गई पूरी की पूरी फुल है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें स्टेप बाय स्टेप पहले आईसी चेक करनी होगी सारी। तो यहाँ पे मैं एक सॉन्ग प्ले करता हूँ कोई भी, ठीक है दोस्तों। अब हमें चेक करनी होगी आईसी। देखिए क्या होता है, पिन नंबर वन पे इनपुट होता है, बीस तीस आईसी या बीस पचास आईसी लगी है इसमें सारी। और देखिए ये हमने एक्सटर्नल स्पीकर लिया, इसका एक ग्राउंड हमने मतलब निगेटिव वाला ग्राउंड पे लगा रख दिया, ठीक है जी।
एक पिन इसकी।
और ये देखिए पहले वाले से चेक करते हैं, ये देखिए ये बेस पे है, दूसरा पिन नंबर फोर फोर पे चेक करना है आपको लगा लगा के। तो यहाँ पे टोटल एक आईसी ओके है, पिन नंबर फोर पे लगाते ही साउंड आ रहा है। पिन नंबर फोर स्पीकर की आउटपुट होती है, इसलिए पिन नंबर फोर पे लगा रहे हैं और एक ग्राउंड पे लगा के रखा ऑलरेडी। ये देखिए बेस भी और आउट, पहले मैं बेस का ही हटा ही देता हूँ बिल्कुल अलग, ठीक है। अब ध्यान से देखना, पहली दूसरी आईसी चेक करते जाएंगे। पिन नंबर फोर फोर पे लगाना है सभी के। सेट उस समय ऑन होना चाहिए, आवाज़ फुल होनी चाहिए। ये भी ओके है, ये वाली भी ओके है, देखिए ये वाली ओके है, ये भी ओके है, और ये तीनों आईसी ओके है। चौथी पे चलते हैं। ये देखिए इस पे जैसे मैं लगा रहा हूँ कुछ भी साउंड नहीं आ रहा, जबकि साउंड ओके है। इन पर आ रहा है, देखिए ये देखिए इस पे नहीं आ रहा। इस वाली आईसी पे हमारा कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले चेक करेंगे कि इसमें इनपुट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, और उसको चेक करने से पहले हमें चेक करना है वोल्टेज। तो मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी पे लगा लिया हमने, ठीक है जी। अभी हमारे यहाँ पे फॉल्ट मिल गया है दोस्तों। फोर नंबर की जो आईसी है वो वर्क नहीं कर रही है आउटपुट में। वो किस वजह से नहीं कर रही, पहले हमें वोल्टेज चेक करनी होगी। तो मल्टीमीटर की एक प्रोब तो ग्राउंड पर रखेंगे, वहीं पे जहाँ हमने स्पीकर की रखी थी। ग्राउंड कहाँ होता है, कैपेसिटर का माइनस प्लस जहाँ एक जगह जॉइंट होता है, यानी कि ट्रांसफार्मर की जीरो पॉइंट। तो पिन नंबर थ्री और pin number four, pin number three पे निगेटिव वोल्टेज, पिन नंबर फाइव पे पॉजिटिव वोल्टेज मिलनी चाहिए। तो पहली आईसी तो बेस के लिए लगी है और ये सभी आईसी सैटेलाइट स्पीकर के लिए। बेस आईसी पे थोड़ी ज़्यादा वोल्टेज है क्योंकि ये अलग से सप्लाई दे रखी है इसकी। तो चेक करते हैं पिन नंबर थ्री, ठीक है, ज़्यादा वोल्टेज है शायद बीस से इक्कीस के आसपास। मैं दो सौ पे लगाता हूँ मल्टीमीटर को डीसी पे। ये देखिए माइनस बीस माइनस ये प्लस के उन्नीस, यानी कि अप्रोक्स प्लस माइनस ठीक है, ठीक है जी। इस आईसी पे हमारी वोल्टेज सभी सही आ रही है दोनों, देखिए प्लस की वोल्टेज भी ओके है, माइनस की वोल्टेज भी ओके है, ठीक है जी। अब चलते हैं नेक्स्ट आईसी जो कि हमारी सैटेलाइट स्पीकर के लिए है। तो नेक्स्ट आईसी जिस पे नहीं आ रही थी उसी पे चेक करते हैं। देखिए प्लस की voltage pin number five, pin number three minus की वोल्टेज, देखिए पंद्रह वोल्टेज माइनस के, पंद्रह वोल्टेज प्लस के दोनों आईसी पे प्रेजेंट है, जबकि यहाँ पे कोई भी आउटपुट नहीं मिल रही, जबकि यहाँ पे वोल्टेज ओके आ रही है। ये देखिए और आईसी पे भी और इन आईसी पे बराबर मिल रही है, छोड़ के बेस की आईसी को। बाकी वोल्टेज देखिए सभी ओके है। तो वोल्टेज ओके है दोस्तों, लेकिन फिर भी आउटपुट नहीं है। अब क्या करेंगे चेस्ट, हमें पिन पे, पिन नंबर वन पे ऐसे इस तरह से पिन लगा लगा के देखनी है, कोई साउंड नहीं आ रहा। देखिए अब इसे डायरेक्ट सेंट्रल या कोई से भी अदर स्पीकर में चला के देखते हैं जिसमें चल रहा है साउंड। अब देखिए पिन लगा के देखता हूँ, ये देखिए ये ये देखिए, जैसे मैं पिन नंबर वन पे हाथ लगा रहा हूँ तो ये वाली आईसी उस पर बोल रही है सेंटर पे। तो इसका मतलब हमारा ये वाली जो आईसी है इस तरह से चेस्ट टेस्ट कर सकते हैं हम, यानी कि ये ओके है। तो ये जो यहाँ पे चौथे नंबर की आईसी जो है ये वर्किंग में नहीं है, यानी कि हमने इनपुट भी दे के देख ली, इनपुट से भी कोई सिग्नल नहीं आ जा रहा आउटपुट में, और जो इसमें सिग्नल चला हुआ है उससे भी नहीं जा रहा, जबकि सप्लाई वगैरह ओके है। तो इसका मतलब साफ साफ जाहिर होता है कि दोस्तों हमारी जो सप्लाई, ये जो आईसी लगी है ये आईसी ख़राब है। तो इस आईसी को अब जल्दी से हम निकाल लेंगे, क्योंकि हमने क्या किया, सबसे पहले वोल्टेज टेस्ट करी, वोल्टेज ओके है। वोल्टेज क्लियर होने के बाद भी यहाँ पे हमारी वो आउटपुट में कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो हम इसे जल्दी से सभी जो पेच लगे हैं आईसी में वो खोल लेते हैं, उसके बाद अब देखते हैं, क्योंकि हमने चेक किया भाई, हमने ऑडियो भी देख ली, वोल्टेज भी देख ली, सब कुछ जा रहे हैं, लेकिन आउटपुट में फिर भी कुछ नहीं हो रहा है। सिर्फ वही आईसी नहीं चल रही थी, बाकी आईसी कम्प्लीटली ओके थी। वो हमने कैसे ट्रैक किया, क्योंकि इसी आईसी पे हमारा पॉइंट आ रहा था इसका। ये देखिए भाई, जोन सी आईसी नहीं चल रही उसी पे हमने लगा लगा के देखा स्पीकर, यही आईसी नहीं चल रही थी, यही आउटपुट की आईसी है जो सेंटर लेफ्ट की है। तो इस आईसी का जो नंबर है वो है बीस तीस। तो ये आईसी हमें फटी हुई तो नहीं दिख रही, लेकिन ये ओपन है, ये ओपन हो गई होगी अंदर ही अंदर। तो इस आईसी को हम चेंज करेंगे। बीस तीस है जो कि दोस्तों उन्नीस बीस वाट की होती है, तो इसको जल्दी से चेंज करते हैं और आपको दिखाते हैं। आईसी ख़राब होने का रीज़न कुछ भी हो सकता है, और यहाँ पे कस्टमर ने आउटपुट में ज़्यादा स्पीकर का यूज़ किया हो उससे भी हो सकता है, किसी वजह से पिन शॉर्ट हो गई आपस में उससे भी हो सकता है, या समय के साथ किसी वजह से कोई बहुत सारी वजह हो सकती है, ख़राब हो जाती है। तो हम इसे जल्दी से आईसी को निकाल देते हैं। कि देखिए दोस्तों, मेथड यही होता है कि जब आपकी सारी ऑडियो आईसी लग रही है या ट्रांजिस्टर लग रहा है तो हमें एक्सटर्नल अलग से स्पीकर लेके डायरेक्ट बोर्ड पे टेस्ट करना होता है। क्या पता बोर्ड से जो गए हुए पिने हैं उनमें दिक्कत हो, या आउटपुट की जो पिन लगी है उसमें दिक्कत हो, तो इसलिए पहले हमें सीधा आईसी पे या सीधा ट्रांजिस्टर पे ही चेक करना होता है। तो वो हमने टेस्ट किया, वो इस पर नहीं आई, इसी आईसी पे नहीं वोल्ट मतलब आउटपुट जा रही थी, जो वो आउटपुट आती है स्पीकर की, और यही आईसी हमने निकाल दी है। अब इसी आईसी को डाल के देखते हैं, क्योंकि हमने देखा कि भाई इस आईसी पे वोल्टेज भी ओके है, रिक्वायरमेंट सभी कुछ कंप्लीट है, लेकिन आउटपुट में फिर भी सिग्नल कोई नहीं जा रहा है। तो ये हमारे पास डी बीस तीस ए ट्रायंगल की ओरिजिनल आईसी, हम इसको डाल देते हैं इसके अंदर और फिर टेस्ट करेंगे जल्दी से कि ये वर्किंग में है या नहीं है। ये हो जाएगा क्योंकि हमें यकीन है हो जाएगा, क्योंकि हमने देखा भाई ऑडियो भी हमने देखे देख ली जब भी नहीं चल रहा और वोल्टेज सब कुछ ओके है। तो उस कंडीशन में दोस्तों आईसी का इश्यू होता है। अगर आपकी वोल्टेज ओके है और ऑडियो दे रहे हैं फिर भी आउटपुट में स्पीकर की है वो नहीं बज रही है। तो दोस्तों हम इसे आईसी को निकाल के हमने आपके सामने यहाँ चेंज कर दिया, आईसी का नंबर दिखा दिया। हो सके तो आप बीस पचास भी लगा सकते हो, वरना बीस तीस लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सिंगल स्पीकर के लिए जो छोटे स्पीकर होते हैं उसमें बीस तीस सूटेबल होती है। तो ये हमने दोस्तों आईसी डाल दी है। अब इसको जो एक्स्ट्रा लगेंगे वो काट देंगे और फिर टेस्ट करेंगे। हमने यहाँ पे सेट को अभी ऑफ कर रखा है आपके सामने। तो दोस्तों इसी तरह से फॉल्ट को फाइंड करना होता है। अगर आपका कोई ऐसा फॉल्ट आता है तो सीधा आईसी पे आप स्पीकर लगा के देखिए अलग से, उससे पता लगता है रियलिटी। तो अगर उस पर भी नहीं चलता ना और वोल्टेज वगैरह सब ओके है तो भाई सीधा आईसी ख़राब है। तो अब हमने यहाँ पे इसे सेट को ऑन कर दिया है और ऑन करने के बाद इसमें सॉन्ग प्ले करेंगे और आउटपुट पे स्पीकर को कनेक्ट करके और बजा करके देखते हैं। अभी यहाँ पे बेस का जो कनेक्टर मैंने निकाल रखा है जिससे कि बोर्ड को रिपेयर करने में आसानी हो। और यहाँ पे जिस स्पीकर में नहीं बज रहा था उसी में लगा के देखेंगे। पहले तो हमने इनपुट सिग्नल दिया से देखिए, और जिसमें नहीं बज रहा था उसी में लगा के देखते हैं। सेंटर लेफ्ट में नहीं बज रहा था इसी में। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए, इसमें प्रॉपर बज रहा है अब। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। सभी स्लॉट जो हैं यानी कि जितने भी स्पीकर के आउटपुट के हैं सभी वर्क कर रहे हैं। अब दोस्तों प्रॉपर हमारा होम थिएटर वर्किंग में है। देखिए प्रॉपर आउटपुट का स्पीकर जो है बिल्कुल उसी में बज रहा है जिसमें नहीं बज रहा था। तो हमारा ये सेट पूरा ओके हो चुका है, हमने रिपेयर कर दिया है। आपको रिपेयर करने का तरीका बता दिया, क्योंकि कंपनी के सेट में आप बार बार इधर उधर की चीज़ खोलोगे वो उससे तो सिरदर्दी से मैंने बचा दिया, शॉर्टकट मेथड भी बता दिया, पूरा अच्छे तरीके से आपको समझा दिया। तो इसी तरह से आपको रिपेयर करना है। अगर आपके पास ऐसी समस्या आती है, कंपनी का सेट हो चाहे लोकल सेट हो, इसी तरह से आपको मेथड यूज़ करना है। तो आई होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। कुछ भी प्रॉब्लम तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, रिप्लाई देने की हम पूरी कोशिश करेंगे। ये आईसी चेंज करी और हमारा फॉल्ट क्लियर हो गया। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, खुश रहें।